So this is part two of conic section. आगे हम फर्दर कंटिन्यू करेंगे, जितना भी हमने पार्ट वन में कवर कर लिया था उसके आगे का पोर्शन देखेंगे। तो लास्ट हमने डिस्कस किया था कि जो जनरल इक्वेशन है सेकंड डिग्री की वो क्या होती है, A x square plus B y square plus two h x y plus, मैं उसी फॉर्मेट में लिख दे लिख रही हूँ जिसमें मैंने आपको याद दिलाया था कि मतलब याद किस तरीके से करना है, वो वाला फॉर्मेट मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। तो एफ जी एच जो हम इस्तेमाल करते हैं, two F two G two H, आप इसको ऐसे याद रखोगे तो कभी भी आपसे ये इक्वेशन लिखने में गलती नहीं होगी। फिर एक्स और वाई जो है मैंने बताया था कि इनका अपोजिट ऑर्डर होता है, तो यहाँ पर आ जाएगा वाई, यहाँ पर आ जाएगा एक्स, और इसमें दोनों ही होता है, plus c is equals to zero. ये थी general equation of second degree. अब आपको इसमें एक डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस मिलेंगे, जैसे कि किसी क्वेश्चन में अगर आपसे पूछा गया है कि centre of conic निकालिए, centre of conic, ठीक है, कॉनिक सेक्शन क्या होता है वो आपको अच्छे से पता लग गया है, उसका सेंटर क्या होता है इसको पहले हम समझते हैं। देखिए सेंटर, जैसे कि सर्कल की अगर आप बात करें तो हमें बहुत अच्छे से पता है कि जो सर्कल का सेंटर होता है वो ये होता है, या आप सर्कल ऑन द सर्कल आप कोई भी पॉइंट लेंगे तो उसका जो डिस्टेंस होगा इस पॉइंट से, आप कोई भी पॉइंट ले लो उस सेंटर से, आपको सबका डिस्टेंस जो है वो बराबर मिलेगा, इक्वल होगा, ठीक है, जिसको हम रेडियस के नाम से जानते हैं। तो अब क्योंकि हम सेंटर की बात कर रहे हैं तो सेंटर क्या होगा, एक पॉइंट होगा जिसका डिस्टेंस आप इस ऑन द सर्कल आप कोई भी पॉइंट ले रहे हो तो आपको क्या मिलेगा, बिल्कुल बराबर मिलेगा, इक्वल मिलेगा। तो इसी तरीके से जब हम centre of conic की बात करते हैं, अगर मैं इसी सर्कल में कोड की बात करूँ, जैसे ये आपका, तो कोड क्या होता है, आप ऑन द सर्कल दो पॉइंट्स लेकर जब ज्वाइन कर देते हैं तो ये उसका कोड कहलाता है, ठीक है। तो इसी आप ये भी इसका कोड है, डायमीटर जो होता है वो सबसे लॉन्गेस्ट कोड होता है। तो इसी तरीके से अगर हम बात करें, सपोज करो एलिप्स की, हमने जो कॉनिक सेक्शन लिया है वो है एलिप्स, तो इसका centre of conic क्या होगा, एक ऐसा पॉइंट होगा कि जब आप कोई भी कोड ले रहे हो, सपोज करो मैं एक ये वाला कोड ले रही हूँ, तो जो कोई भी कोड हम लेते हैं किसी भी कॉनिक सेक्शन का, तो ये जो पॉइंट है जिसको आप बोलने वाले हो कि ये सेंटर होगा एलिप्स का, ये जो पॉइंट है उस कोड को बाइसेक्ट करता है। बाइसेक्ट करने का क्या मतलब होता है कि उसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देना, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट होगा और ये जो पार्ट होगा वो बराबर होगा। मैं यहाँ पर ये इसलिए नहीं कह सकती कि जो सेंटर की जो डेफिनेशन, सर्कल में जो सेंटर की डेफिनेशन है वो थोड़ी अलग होती है, क्योंकि सारे ही पॉइंट्स जो होते हैं on the circle equal equal distance पे होते हैं सेंटर से। बट अगर मैं यही सेम बात एलिप्स के लिए बोलूँ तो हम मुझे पता है कि यहाँ से जो डिस्टेंस होगा वो कम होगा, ये वाला जो डिस्टेंस होगा वो ज़्यादा होगा। तो यही सेम डेफिनेशन हम एलिप्स पे अप्लाई नहीं कर सकते। तो जो सेंटर होता है कॉनिक सेक्शंस का, उसको हम कोड की हेल्प से इस तरीके से डिस्क्राइब करते हैं कि हम कोई भी कोड ले रहे हैं। सपोज करो अगर मैं ये वाला कोड ले रही हूँ, मैंने इसे ज्वाइन किया तो ये जो पॉइंट सेंटर होगा वो इस कोड को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। तो कोड की हेल्प से हम centre of conic सेक्शन का ये जो पॉइंट है, सेंटर है, उसको डिफाइन करते हैं। हम ये वाली डेफिनेशन इसलिए नहीं लगा पा रहे क्योंकि जो डिस्टेंस होता है वो इक्वल नहीं होगा। अगर मैं ये बोल दूँ कि सेंटर एक ऐसा पॉइंट है कि आप कॉनिक सेक्शन पे कोई भी पॉइंट ले लो, उसके, उससे वो डिस्टेंस बराबर आएगा, तो वो तो वो डेफिनेशन इस पर अप्लाई ही नहीं हो रही है, ठीक है। डिस्टेंस जो है वो मेजर और माइनर एक्सेस होते हैं, वो तो आप लोगों को पता ही है। इसीलिए आप इसको ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि अगर आप कोड लेंगे तो जो सेंटर है वो उसको दो इक्वल पार्ट्स में या फिर बाइसेक्ट करता है, वो पॉइंट जो है उस कोड को बाइसेक्ट कर देगा, मतलब दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। तो ये आपको आ सकता है फाइंड करने के लिए, जैसे कि to find the equation, to find equation of conic, जब हम आपको सेंटर जो है वो गिवन हो, सेंटर सपोज करो ओरिजिन है इस केस में, दोनों आप लोगों को केसेस पता होने चाहिए। अभी थोड़ी देर के लिए ओरिजिन ये भूल जाओ, यहाँ से यहाँ तक देखो, आपको इक्वेशन बता, बतानी है कॉनिक की, to find the equation of conic, जब आपको सेंटर पता हो, ठीक है। तो सेंटर हो सकता है ओरिजिन पे हो, एक सेकंड केस क्या हो सकता है, ओरिजिन पे नहीं होगा तो किसी point, particular point X one Y one पे होगा। तो दोनों के लिए हमारे पास फॉर्मूलेज हैं या फिर वे है निकालने का। तो पहला केस क्या है कि अगर ओरिजिन पे है तो आप कैसे फाइंड करेंगे इक्वेशन ऑफ कॉनिक। जो जनरल फॉर्म होती है वो तो सेम ही रहती है, लाइक जो लिखने का तरीका होगा, जनरल इक्वेशन जो होगी वो तो सेम ही रहती है। आप निकालेंगे कैसे इस चीज़ को, मैंने अभी मेंशन किया था जो इक्वेशन जनरल इक्वेशन है that is A x square plus B y square two F y two F y plus two g x plus two h x y plus c is equals to zero, ये थी इक्वेशन, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पर सेंटर जो है वो ओरिजिन पे है, so F is equals to zero I am taking and g is equals to zero. बहुत ही शॉर्टकट वे में बता रही हूँ। तो ये वाली टर्म आपकी चली जाएगी, ये वाली टर्म चली जाएगी, बचेगा क्या, A x square plus B y square plus two h x y plus c is equals to zero. आप सी को राइट हैंड साइड पे शिफ्ट करोगे तो ये आ जाएगा माइनस सी। इस पूरी इक्वेशन को डिवाइड करेंगे माइनस सी से, you will get A by minus c x square plus minus b by c y square minus two h by c x y is equals to zero. अगर आप इसको देखो तो ये अगर मैं लेट कर लूँ capital A and I am letting this as capital B and capital C, इसको कैपिटल सी ना बोलकर आप इसको कैपिटल एच बोल लो। तो ये किस तरीके से लिखा जाएगा, this will be a x square. Negative को इंक्लूड कर लेते हैं यहाँ पे, तो ये जगह बी वाई स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका प्लस। इस एक काम करिए कि ये जो नेगेटिव साइन है वो भी आप इस नेगेटिव साइन को भी आप इस एच में इंक्लूड कर लीजिए, तो ये हो जाएगा plus two capital H x Y and this is equals to, मैंने सॉरी सी से डिवाइड किया था ना, तो यहाँ पे ज़ीरो नहीं होगा क्योंकि हमने पूरी इक्वेशन को डिवाइड किया था माइनस सी से, this will be one. Okay, यहाँ पर ये आ जाएगा इज इक्वल्स टू वन। तो जो आपको कॉनिक सेक्शन की जो फॉर्म जो नज़र आएगी जब सेंटर पे होगा आपका ओरिजिन, तो फॉर्म कुछ इस टाइप से होगी, a x square plus b y square plus two h x y is equals to one. Next जो टॉपिक आप लोगों को इस चैप्टर में मिलेगा दैट इज़ डिस्क्रिमिनेंट, और इसको हम डिनोट करते हैं इस सिंबल से। एंड इसका काम क्या है कि ये आपको बताता है कि कर्व का नेचर क्या होगा, nature of curve. और अब इस बात का क्या मतलब है, nature of curve मतलब ये है कि जो भी आपको इक्वेशन दी होगी उससे अगर आपको ये फाइंड करना है कि वो एलिप्स है या पैराबोला है या हाइपरबोला है, सर्कल है, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस हैं या परपेंडिकुलर लाइंस है, क्योंकि स्ट्रेट लाइंस जो है वो भी कॉनिक सेक्शंस में आती हैं, सर्कल है, तो ये सारे एग्जाम्पल्स मैंने फर्स्ट वीडियो में बताए भी थे आपको कि सारे ही कॉनिक सेक्शंस होते हैं। तो nature of curve का मतलब कि आपको जो कर्व गिवन होगा क्वेश्चन में वो अगर आपको फाइंड करना हो कि इन सब में से क्या है, तो वो आपको ये डिस्क्रिमिनेंट आपको हेल्प करेगा ये फाइंड करने में कि nature of curve क्या है। ओके, तो इसका जो इक्वेशन होता है, एक पर्टिकुलर वे है इस चीज़ को निकालने का, वो भी मैं आप लोगों को याद करवाऊंगी कि किस तरीके से आपको उसको याद रखना है। ठीक है, तो इक्वेशन क्या होती है डिस्क्रिमिनेंट निकालने की, that is a b c plus two f g h minus a f square minus b g square minus c h square. So ये होता है डिस्क्रिमिनेंट, इसको हम इससे डिनोट करते हैं एंड ये आपको बताता है नेचर। याद रखने का सिंपल सा तरीका है, यहाँ पर हम A B C and F G H का यूज़ कर रहे हैं, तो बहुत ही अल्फ़ाबेटिकली वे में आपको A B C and F G H यहाँ पे मिल जाएगा। एफ जी एच का ट्वाइस होगा, रेस्ट माइनस में minus A minus B minus C, F square G square H square, इस तरीके से मिलेगा। I know याद नहीं हुआ होगा, but again I have a different way, उससे आपको अच्छे से याद हो जाएगा। ठीक है, तो ये अगर मैं ऐसे लिख दूँ ए बी डायगोनल पे ए बी सी। आप लोगों ने मैट्रिक्स के बारे में पढ़ा होगा, तो ये मैट्रिक्स ही मैं बना रही हूँ। बेसिकली जो ये, ये जो हम लिखते हैं, ये जो सिंबल होता है ये डिटर्मिनेंट निकालने का तरीका होता है। और यहाँ पर हमें लिखना है F, will be G and H. अब इसको ऐसे क्यों लिखा है और डिस्क्रिमिनेंट ये क्यों होता है, वो उसका मैं आपको रीज़न बताती हूँ। देखो मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट जो निकालने का वे है वो सेम ही है कुछ इस तरीके से। इक्वेशन क्या आती है हमारे पास, जनरल इक्वेशन है conic section, general equation of conic section, वो थी G A Y square B X square plus B Y square, then two F G Y plus two G X plus two H X Y and plus C is equals to zero. ठीक है, आप दो तीन बार लिखोगे इसको तो अच्छे से याद हो जाएगा। अब इसमें देखो मैट्रिक्स वाला, ये थोड़ा सा मैट्रिक्स का कॉन्सेप्ट है, आ, आपको वो चीज़ समझ में नहीं भी आएगी तो कोई कोई दिक्कत नहीं है, बट आप उसको कैसे रिलेट कर रही हूँ, मतलब मैट्रिक्स का पोर्शन अगर आप इसमें आ, उससे नहीं भी याद करना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं रिलेट करके इसलिए बताना चाहती हूँ कि कल को जब आप उस मैट्रिक्स के बारे में भी पढ़ोगे, जो सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है उसके बारे में भी पढ़ोगे, तो आप थोड़ा बहुत यहाँ से वहाँ पर रिलेट कर पाओ। ठीक है, तो देखिए सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती क्या है। सिमेट्रिक मैट्रिक्स में डायगोनल एलिमेंट्स आपके कुछ भी हो, ठीक है, डिफरेंट हो सकते हैं, सेम हो सकते हैं, कुछ भी हो, वो हम इररिस्पेक्टिव ऑफ that, ये वाली जो एंट्री होती है वो इस वाली एंट्री के बराबर होती है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स। ठीक है, नाम से ही वैसे आपको पता चल रहा होगा कि सिमेट्रिसिटी देखने को मिलेगी। ये वाली जो एंट्री होती है वो इस वाली एंट्री के बराबर होती है। यहाँ जो, जो डायगोनल की एंट्रीज हैं वो तो तीनों डिफरेंट हो सकती हैं। ठीक है, जो ये वाली एंट्री है मैंने बताया कि वो इसके बराबर होगी, सेम एंट्री होगी, ये वाली एंट्री इसके बराबर होगी और ये जो ये वहाँ पे जो एंट्री होगी वो इसके बराबर होगी, मतलब सेम सिमेट्रिसिटी दिखाई पड़ेगी आपको। ऐसी मैट्रिक्स को हम बोलते हैं सिमेट्रिक मैट्रिक्स। और अगर आपके पास इस तरीके से कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो तो हम उसको सिमेट्रिक मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये सब हम पढ़ते हैं जब हम मैट्रिक्स का पोर्शन पढ़ते हैं। ठीक है, तो कैसे लिखा जाता है, हम कोएफिशिएंट्स को से इसको लिखते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर अगर मैं लिख दूँ तो बनाना कैसे है, एक्स वाई का ही यहाँ पर यूज़ हो रहा है वैसे तो, बट ओके मैं ट्राई करती हूँ आपको ये समझाने का, क्योंकि यहाँ पर तीन रोज़ हैं और तीन कॉलम्स हैं। तो अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ एक्स वाई एंड यहाँ पे जी, एक्स वाई एंड जी, ठीक है, तो जब आप इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे you will get x square, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे you will get x Y, same जब इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स जी आ जाएगा। ठीक है, इसको इससे करेंगे तो वाई एक्स, यहाँ पे आ जाएगा वाई स्क्वायर, यहाँ पर आ जाएगा वाई जी। इसको इससे करेंगे तो जी एक्स, इसको इससे करेंगे तो जी वाई, यहाँ पे इसको इससे करेंगे तो जी स्क्वायर, ठीक। बट अभी प्रॉब्लम क्या है कि जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारे पास है उसमें जी स्क्वायर अवेलेबल नहीं है, तो हमें सॉल्व कैसे करना है। मैंने जी स्क्वायर लिख तो दिया है, बट ये जी स्क्वायर आप कांस्टेंट का पोर्शन मान सकते हैं। इससे पहले मैं जी को यहाँ से हटाऊँ, आप हम बाकी की चीज़ें समझ लेते हैं कि एक्स स्क्वायर यहाँ पर जो है, मतलब जी वाले पोर्शन को छोड़ के जो एक्स स्क्वायर है, एक्स वाई है या वाई एक्स है या वाई वाई स्क्वायर है, यहाँ पर ये ना लिख कर बस हम सिंपल क्या करेंगे, इसके कोएफिशिएंट्स को यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। But and one more thing, जैसे कि एक्स वाई हो गया और वाई एक्स हो गया, ये दोनों एक ही बात है। लाइक अगर आप एक्स वाई करो या वाई एक्स करो, ये सेम ही आप, आपको आंसर देगा, कम्यूट करेगा जो भी वैल्यू होगी। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे लिखने के लिए, देखिए एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर का आपको कोएफिशिएंट क्या मिल रहा है, ए, तो यहाँ पर आ गया ए। वाई स्क्वायर यहाँ पर है, वाई स्क्वायर का आपको कोएफिशिएंट क्या मिल रहा है, बी, तो यहाँ पर आ गया B. And as I said कि जी तो यहाँ पर है ही नहीं, मतलब जी की जगह पर कोई वेरिएबल जी ना होकर यहाँ पर हमारे पास सिंपल एक कांस्टेंट है, so here I am writing C, ठीक है। ये जी तो मैं आपको बस समझाने के लिए बता रही हूँ कि किस तरीके से फॉर्मेट होता है, बट क्योंकि यहाँ पर नहीं है वो क्वाड्रेटिक फॉर्म में ये जी स्क्वायर है ही नहीं, सो वी आर राइटिंग यहाँ पर सी, ओके। अब आ जाते हैं इस एक्स वाई वेरिएबल पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो एक्स वाई वेरिएबल का जो टर्म हमारे पास है वो है टू एच। तो हमें क्या करना है, क्योंकि ये दोनों सेम ही हैं, तो जो एक्स वाई का कोएफिशिएंट है वो क्या है, टू एच है। What I am doing is two H का हाफ मैं इधर लिख दूंगी और हाफ इधर लिख दूंगी। हाफ हाफ करके इसलिए लिखा जाता है क्योंकि सिमेट्रिसिटी मिल जाए। अभी मैंने आपको बताया ये वाली एंट्री इसके बराबर होनी चाहिए, तो जो भी वैल्यू होती है हम उसको हाफ हाफ करके लिख देते हैं in order to make a matrix symmetric. Two H कैसे बनेगा, एच प्लस एच कर दोगे टू एच बन जाएगा। That means मैं यहाँ पे एक एच लिख सकती हूँ, यहाँ पर एक एच आ जाएगा। उसके बाद आ, कोई और एंट्री, ठीक है, इतना आप याद रख लीजिए क्योंकि अब ये y और x की फॉर्म में आ गया है। यहाँ पर ये जो कांस्टेंट है, अगर मैं z वाला कांस्टेंट हटा दूँ, z हटा दूँ, यहाँ पर x बचेगा, यहाँ पर आपके पास बचेगा y, यहाँ से z हटा दूँ यहाँ पे बचेगा y, एंड यहाँ से कांस्टेंट z हटा दूँ तो यहाँ पे बचेगा x। आप x का देख लीजिए, x एंड x ये रहा सेम होता है, तो इसमें क्या है, इसका कोएफिशिएंट है टू जी, मतलब आधा मैंने g, एक g यहाँ पर कर दिया, एक g यहाँ पर कर दिया, when you will add you will get two G. Then यहाँ पर y है, यहाँ पर भी y है, ये हो गया टू एफ, तो हाफ हाफ कर लो, यहाँ पर आ गया एफ, यहाँ पर भी आ गया एफ। आप देख सकते हैं कि मैट्रिक्स जो बनी है सिमेट्रिक बनी है, ये वाली एंट्री इसके बराबर है, ये वाली एंट्री इसके बराबर है, ये वाली एंट्री इसके बराबर है, और मैंने कहा था डायगोनल पे कोई भी एंट्री हो वो कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करती। तो ऐसी मैट्रिक्स सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहलाती हैं। अब जो मैंने लिखा था ना, ये बिल्कुल सेम वही है, A B C entries diagonal पे, एफ एन जी एच ये आपको सिमेट्रिक वे में मिल रही हैं। तो I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि उससे हमने ये जो फॉर्म है मैट्रिक्स ही डिटर्मिनेंट निकालने के लिए वो कैसे बनाई है। क्लियर? अगर आपको वो चीज़ नहीं भी समझ में आई है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको एज इट इज़ याद कर लो। बट अगर वो चीज़ आपको समझ में आ जाती है तो आपको थोड़ा सा रीज़न पता चल जाएगा, देन एक लॉन्ग टाइम तक आपके दिमाग में वो चीज़ रहेगी भी, ठीक है। तो बस इतना ही था मोटिव बताने का। उसके बाद डिटर्मिनेंट की हम बात कर रहे थे। आपको डिटर्मिनेंट सॉल्व करना आता है मैट्रिक्स का, आप अलोंग अ रो और किसी भी रो के अलोंग जो है इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। So what I am doing is row one के अलोंग मैं एक्सपेंड कर रही हूँ, ए आ जाएगा यहाँ पर, सो बी सी माइनस का H square then minus H, okay row one के अगर अलोंग में एक्सपेंड कर रही हूँ, ओके सॉरी सॉरी मैंने यहाँ पर ना एक मिस्टेक कर दी, I have written F over here, ये मैं ठीक कर देती हूँ। वहाँ पे क्या लिखा हुआ था मैंने, एच जी एफ, ये हो जाएगा एच, यहाँ पर आ जाएगा G N F H G N F, okay then minus H यहाँ पे हो जाएगा H C minus G F plus G and H F minus G B. इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, A B C minus A F square, this will be F then, ठीक है, क्योंकि अलोंग आपने जब ये वाला लिया तो B C minus F square हो जाएगा, minus H square C plus H G F plus G H F minus G square B. इन दोनों को ऐड करके लिख सकते हैं A B C minus A F square minus H square C plus two G H F minus G B square, ठीक है। अब इसको एंड ये जो मैंने ऊपर लिखा था, एक बार आप इन दोनों को चेक करो क्या सेम है। ए बी सी वाली टर्म सेम है, टू एफ जी एच वाली टर्म सेम है, minus A F square minus G B square minus two H square, exactly same है। अब आपको ये भी रीज़न पता चल गया होगा कि ये जो डिटर्मिनेंट वाला ये हमने लिखा है वो कहाँ से आया है, ठीक है। इनकेस भूल भी जाते हो तो इस फॉर्म का जब आप डिटर्मिनेंट निकालोगे, एक्सपेंड करोगे तो आपको पता चल जाएगा। बोलते हम इसको डिस्क्रिमिनेंट है, ठीक है, दिस इज़ डिटर्मिनेंट, ओके. तो अब हमने कहा था कि मैं उससे नेचर पता चलेगा, तो उस पर भी हम बात कर लेते हैं। तो जो वर्किंग रूल होता है nature of curve निकालने का, वो सबसे पहले यही होता है कि हम इसकी वैल्यू को फाइंड करते हैं, ठीक है। Working Rule, working rule to find the nature of curve. First step यही है आपका कि इस डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू निकाल लीजिए। जब आप वैल्यू निकालेंगे तो आपको दो केसेस यहाँ पर मिलेंगे। पहला केस ये हो सकता है कि ये ज़ीरो के बराबर ना हो और दूसरा केस ये होगा कि ये ज़ीरो के बराबर हो जाए। और इसके बाद मतलब अगर ज़ीरो के बराबर नहीं होता तो आपको क्या करना होता है, E B minus H square, इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी होती है। ये सेकेंड स्टेप होता है इन बोथ दी केसेस। तो E B minus H square पे फर्दर इनकी वैल्यूज़ जो हैं वो हमें पता, उससे पता चलता है कि कौन सा कॉनिक सेक्शन आया है। जैसे कि A B minus H square आपने कैलकुलेट किया, if it is greater than zero you will get ellipse. अगर ये लेस देन ज़ीरो है you will get hyperbola, ठीक है। अगर लेस देन ज़ीरो है एंड एक और कंडीशन अगर ये फुलफिल करता है that A plus B is equals to zero, then hyperbola सिर्फ ना होकर, मतलब हाइपरबोला तो होगा ही क्योंकि ये वाली कंडीशन जो है वो फुलफिल कर रहा है, but it will be rectangular hyperbola, rectangular hyperbola. Then अगर ये इज इक्वल्स टू ज़ीरो आ जाए then it will be parabola, and अगर ए और बी दोनों की वैल्यू बराबर आ जाए एंड एच की वैल्यू ज़ीरो के बराबर आ जाए then it will be circle. ये सब चीज़ें आपको याद रखनी होंगी, ठीक है। तो ये एक, एक तो केस हो गया जब इसकी वैल्यू डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू नॉन जीरो आए and the basis of and on the basis of A B minus H square you will get following conic sections. Depending on if this discriminant is equals to zero, तब आपको दूसरे तरीके से चेक करना है, मतलब A B minus H square की वैल्यू अगर ज़ीरो आ जाए so you will get parallel lines. अगर ए प्लस बी वो ज़ीरो के बराबर आ जाए you will get perpendicular lines. अगर A B minus H square simply non zero के बराबर आता है तो हमेशा इंटरसेक्टिंग लाइंस आपको मिलेंगी। मतलब जब भी आपका डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो के बराबर आ जाए या डिटर्मिनेंट जो होता है वो ज़ीरो के बराबर आ जाता है तो हम जो भी होगा वो हमेशा पेयर ऑफ लाइंस ही होगा, चाहे वो पेयर ऑफ पैरेलल लाइंस हो, परपेंडिकुलर लाइंस हो, इंटरसेक्टिंग लाइंस हो। तो ऐसे याद रख सकते हो कि जब आपको ये डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू ज़ीरो मिलती है तो हमेशा लाइन वाला ही इक्वेशन मिलेगा। जो इक्वेशन होगी वो हमेशा लाइन को ही रिप्रेजेंट कर रही होगी, डिपेंडिंग ऑन कि कौन सी कंडीशन वो फुलफिल कर रहा है। It could be parallel, perpendicular and intersecting. जब ये नॉन ज़ीरो है उस तो आपको ये सब कंडीशंस याद रखनी होगी, इलिप्स, हाइपरबोला, पैराबोला या रेक्टेंगुलर हाइपरबोला एंड सर्कल के। एक दो बार आप इसको रीड करोगे तो आपको ये अच्छे से आपके माइंड में सेट हो जाएगा। बार बार हम ये ए बी सी का यूज़ तो कर रहे हैं, लाइक एफ जी यहाँ पे जो मैंने आपको जनरल इक्वेशन में बताया था, तो आप कंपेयर कैसे करके कैसे इन वैल्यूज़ को फाइंड कर सकते हो वो मैं आपको और बता देती हूँ।
सपोज़ आपके, आपको जो क्वेश्चन में इक्वेशन दी हुई है that is C six x x square minus five x y minus six y square plus fourteen x plus five y plus four is equals to zero, यहाँ पर है माइनस, ओके। तो जो आपकी जनरल इक्वेशन है उसी से कंपेयर करके आपको इनकी वैल्यूज़ निकालनी है। ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी वाई स्क्वायर, यहाँ पे था two h x y, coefficient की हेल्प से ही आपको पता चल जाएगा वो तो two f y plus two g x plus c is equals to zero. A की वैल्यू क्या है यहाँ पर, a is equals to six, b is equals to minus six, two h is equals to two h is equals to minus five, क्योंकि एक्स वाई का जब कोएफिशिएंट कंपेयर करोगे you will get minus five there. And इसी तरीके से टू जी की वैल्यू होगी फोर्टीन, टू एफ की वैल्यू होगी फाइव एंड सी की वैल्यू होगी फोर। एच की वैल्यू यहाँ से आपको मिल जाएगी minus five by two, G की वैल्यू मिल जाएगी सेवन, एफ की वैल्यू मिल जाएगी थ्री, सी की वैल्यू मिल जाएगी फोर। तो A is equals to six, B is equals to minus six, H is equals to minus five by two, G is equals to seven, F is equals to sorry five है ये, ओके, तो ये हो जाएगा five by two, five by two and, uh, C is equals to four. इस तरीके से आप कंपेयर करके वैल्यू निकालोगे और जो मैंने आपको डिटर्मिनेंट, डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला बताया है उसमें वैल्यू पुट करोगे तो ऑफकोर्स ही बात है आपको ये दो ही केसेस मिल सकते हैं, या तो इज इक्वल्स टू ज़ीरो या फिर नॉन ज़ीरो। एंड बाकी की जो कंडीशंस है वो आप चेक कर लीजिए। ओके, अब एक वर्ड और आएगा एसिम्प्टोट्स। कोनिक का एसिम्प्टोट्स क्या होता है मैं आपको मतलब उसका बता देती हूँ एंड उसकी इक्वेशन किस टाइप से होगी वो आपको बता देती हूँ। बाकी फर्दर हम उसके बारे में और डिटेल में स्टडी करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। तो एसिम्प्टोट्स अभी तक आपने जो पढ़ा होगा या फिर जो एक जनरल आइडिया है एसिम्प्टोट्स का सबको समझने का, वो एक तरीके से एक स्ट्रेट लाइन होती है जो पैरेलल चलती है किसी भी कॉनिक सेक्शन के, स्ट्रेट लाइन, और वो पैरेलल होती है to parallel to the conic section, ठीक है। एक्चुअली में मतलब क्या है इसका, एसिम्प्टोट्स जो वर्ड है, अगर मैं टेंजेंट की बात करूँ, अभी ये कर्व है मेरे पास और मैं किस इस, इस पॉइंट पर उसके टेंजेंट की बात कर रही हूँ, तो टेंजेंट मतलब क्या होता है कि एक ऐसी स्ट्रेट लाइन होती है जो उस कर्व को एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट, सिर्फ उसी पॉइंट पर टच होते हुए जाएगी, ठीक है।
तो इसको आप बोल दोगे कि ये क्या है, टेंजेंट है। अगर पॉइंट यहाँ पर है और इस पॉइंट पे टेंजेंट निकालना है तो इस तरीके से बन जाएगा, उस पर्टिकुलर पॉइंट पर ही बस टच होगी और कहीं पर नहीं होगी। तो ये सब क्या कहलाती हैं, टेंजेंट कहलाते हैं। अब अगर आप एसिम्प्टोट को बोलो तो मैंने जो भी आप कर्व बना रहे हो, एसिम्प्टोट एक स्ट्रेट लाइन होगी, ठीक है, बट वो टच कहाँ पर करेगी उस कर्व को, एट इन्फिनिटी, ठीक है। यहाँ पर तो आप किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे बोल रहे हो कि उस कॉन, उस कॉनिक सेक्शन पे, उस कर्व पे टच करेगी, पर जब हम बात करते हैं एसिम्प्टोट की तो एट इन्फिनिटी पे जाकर वो उसको टच करती है, ठीक है। A straight line parallel to the conic section and it touches that curve या कॉनिक सेक्शन एट इन्फिनिटी। तो इन्फिनिटी वो पॉइंट होता है जहाँ पर वो उसको टच करती है। तो एक तरीके से क्या है, एक स्ट्रेट लाइन है। इसको आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं, जैसे ये हो गया X axis, this is Y axis, और मैं यहाँ पे ये कोई कर्व ले लेती हूँ, ठीक है, ये कर्व हो गया, और इसकी जो, इसका जो एसिम्प्टोट होगा, ठीक है, वो कुछ इस तरीके से जाएगा कि मैं यहाँ इसको टच यहाँ पर नहीं करवाना, ऐसे ये चलता जाएगा इन्फिनिटी के टूवर्ड्स और जाके इन्फिनिटी पे इसको टच करेगा। तो एक तरीके से वो एक एक्ट करता है एक स्ट्रेट लाइन की तरह, सॉरी पैरेलल लाइन की तरह इस कर्व के साथ, but it will touch that curve at infinity, ठीक है। जैसे हम पैरेलल लाइन में आ, क्या कहते हैं कि अगर दो लाइंस पैरेलल हैं तो आप कितना भी उसको आगे और एक्सटेंड कर दो, कुछ भी करो, वो कभी मीट नहीं करेगा, ठीक है। But you have don't have to take in actual की भी पैरेलल है, it will touch but at infinity, ठीक है। तो एस इसको हम बोलते हैं एसिम्प्टोट। और अगर आपको इस एसिम्प्टोट की इक्वेशन निकालनी हो तो उसका एक वर्किंग रूल होता है, एक तरीका होता है निकालने का, ठीक है। सो, मैंने एसिम्प्टोट पे एक वीडियो पहले भी बना रखी है, उस पर आपको वर्किंग रूल वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। पर कोनिक सेक्शन अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो इतना डिटेल्ड में हम आ, उसको नहीं अभी आपको ज़रूरत पड़ेगी। एसिम्प्टोट का एक अलग से चैप्टर भी है, तो वहाँ पर आपको आ, पूरा कैसे निकालना है, कौन से केस में क्या एसिम्प्टोट होगा, ऑब्लिक एसिम्प्टोट्स की बात करते हैं। जैसे कि अभी जो मैंने आपको एसिम्प्टोट बनाकर दिखाया वो पैरेलल है एक्स एक्सिस के, ठीक है। तो एसिम्प्टोट हॉरिजॉन्टल भी होता है, वर्टिकल भी होता है, ऑब्लिक भी होता है, वो तो जिस टाइप का कर्व होगा वैसा आपको एसिम्प्टोट मिलेगा। तो सबका जो रूल है, निकालने का वे है, वो आपको उस वीडियो में मिल जाएगा। I hope आपको एसिम्प्टोट समझ में आ गया होगा। तो जो इक्वेशन की अभी मैं बात कर रही थी, इक्वेशन क्या होती है एसिम्प्टोट को निकालने की, A X square plus B Y square plus two H X Y plus two f y plus two g x plus c. यहाँ तक तो जो कुछ भी लिखा है अभी तक वही वो जनरल इक्वेशन है आपके कॉनिक सेक्शन की, यहाँ तक सेम रहेगा। Then you have to write minus, discriminant का जो सिंबल है वो बनाना है, a b minus h square is equals to zero, ये होता है। तो आपको जो एक्स्ट्रा याद करना है वो ये वाला पोर्शन करना है, और इसमें जो कुछ भी इस्तेमाल हो रहा है वो आपको पता ही है। इसकी वैल्यू कैसे निकालनी है वो मैंने आपको बता दिया। A b minus h square आप कैलकुलेट कर सकते हो, कंपेयर करो आपको वैल्यू मिल जाएगी, और यहाँ पे लिख देना है। ये जो आपको मिलेगा, इस जब वैल्यू आप पुट कर दोगे तो ये आपको एक इक्वेशन मिल जाएगी एसिम्प्टोट की। तो बहुत ही सिंपल है, आप सिंपल इसको याद रखिए, वैल्यूज़ पुट कीजिए and you you will have a equation of asymptote. इस वीडियो में बस इतना ही है। यहाँ तक कोई डाउट है तो आप लोग यहाँ पे पहले इतना पोर्शन कवर कर लीजिए अच्छे से, और कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। यहाँ तक भी अगर आपको समझ में आ गया है तो आप बड़े इजीली अब क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। एक दो चीज़ें भी रह गई हैं वो भी हम नेक्स्ट वीडियो तक कवर कर लेंगे। Thank you.